नमस्कार दोस्तों, मैं Dr. Vipul Kumar आप सभी का फिर से एक बार स्वागत करता हूँ आपके अपने homeopathic यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज हम बात करेंगे खर्राटों की समस्या के बारे में। ये एक ऐसी समस्या है जो जिसे होती है उसे तो उसकी कोई तकलीफ़ नहीं होती है, लेकिन इसके आसपास में जो व्यक्ति सोता है वो ठीक से सो नहीं पाता है और ऐसे में पूरी तरह से घर डिस्टर्ब हो जाता है अगर व्यक्ति ज़ोर ज़ोर से खर्राटे लेता हो। तो इस video में जानेंगे कि खर्राटे लेने के कौन से आम रीजंस हैं और वो homeopathic दवाइयाँ जो खर्राटों की समस्या पे काफ़ी असरकारक है और खर्राटों की समस्या से आपको निजात दिला सकती है, इन सभी के बारे में। तो बिना किसी देरी के चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, आप सभी से पहले अनुरोध रहेगा कि आपने अब तक अगर मेरे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे सब्सक्राइब बटन दिया है, उसे दबा दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। तो दोस्तों, खर्राटों की समस्या एक बहुत ही आम समस्या है। जिस व्यक्ति को ये समस्या होती है उसे तो कोई तकलीफ़ नहीं होती है, उसे तो पता भी नहीं चलता कि वो खर्राटे ले रहा है, लेकिन आसपास में जो लोग सोते हैं, अगर परिवार के लोग कोई उसके कमरे में सोता है, अगर उसकी बीवी उसके साथ में सोती है तो वो ठीक से सो नहीं पाती, इतने ज़ोर ज़ोर से खर्राटे कुछ लोगों को आते हैं। ऐसे में अगर ऐसा व्यक्ति बाहर चले जाता है, किसी के यहाँ रहने का काम गिरता है, कोई फंक्शन में जाना पड़ा, वहाँ पे सोने का काम गिरा, तो ऐसे व्यक्ति को सामाजिक शर्मिंदगी का एहसास भी होता है, क्योंकि काफ़ी लोग उसे चिढ़ाना शुरू कर देते हैं और कई लोग खुल के बोल देते हैं कि आपके खर्राटों की वजह से हमारी नींद नहीं है। ऐसे में बहुत शर्म का सामना उस व्यक्ति को करना पड़ सकता है। दोस्तों, खर्राटों की समस्या एक शुरुआत हो सकती है एक और समस्या की, जिसे हम कहते हैं sleep apnoea. तो नॉक्टर्नल sleep apnoea एक सिंड्रोम होता है जिसमें सांस पूरी तरह से रुक जाती है। तो खर्राटों की समस्या आगे चलकर sleep apnoea की समस्या में कन्वर्ट ना हो जाए, इसलिए खर्राटों की समस्या को तुरंत ही ट्रीटमेंट करना, इलाज करना ज़रूरी हो जाता है। जानेंगे खर्राटों की समस्या होती क्यों है। खर्राटों की समस्या होती है क्योंकि जब भी हम सांस लेते हैं तो हमारी जो एयरवेज होती है, जहाँ से सांस हमारे फेफड़ों के अंदर जाती है, वहाँ पे कुछ मसल्स होती है। नींद के दौरान ये मसल्स पूरी तरह से रिलैक्स हो जाती है। रिलैक्स होने की वजह से जो पैसेज होता है जहाँ से हवा हमारे फेफड़ों तक जाती है वो सिकुड़ जाता है और ऐसे में इनके अंदर वाइब्रेशंस शुरू हो जाते हैं जब नींद में ज़ोर से सांस अंदर जाती है, और इसी वाइब्रेशन की वजह से जो आवाज़ होती है उसे हम खर्राटे कह के बुलाते हैं। तो कुछ कारण है, ऐसा आइडेंटिफाई किया गया है, कुछ रीजंस है जिसकी वजह से खर्राटों की समस्या हमें हो सकती है। इसमें एक है मोटापे की समस्या। अगर कोई इंसान, कोई व्यक्ति का वज़न ज़रूरत से ज़्यादा है तो उन लोगों के अंदर खर्राटे की समस्या ज़्यादा होने के चांसेस हमें देखने को मिलते हैं। साथ ही साथ जो व्यक्ति अल्कोहल ज़्यादा लेते हैं, दारू शराब का सेवन, मदिरा पान ज़्यादा करते हैं, ऐसे लोगों के अंदर भी खर्राटों की समस्या हमें ज़्यादातर देखने को मिलती है।
इसके अलावा कई सामान्य लोग हैं जिनके अंदर ये चीज़ें नहीं होते हुए भी हमें खर्राटों की समस्या देखने को मिलती है। दोस्तों, ऐसा पाया गया है कि जिन लोगों के अंदर खर्राटे ज़्यादा आते हैं, ऐसे लोगों के अंदर हार्ट अटैक के चांसेस 50 परसेंट तक के ज़्यादा हमें देखने को मिलते हैं। तो ऐसे लोगों को सावधानी बरतना काफ़ी ज़रूरी होता है। तो चलिए दोस्तों, देखते हैं खर्राटों से बचने के लिए कौन-कौन सी वो homeopathic दवाइयाँ हैं जो हमारी मदद कर सकती है और खर्राटों की समस्या से हमें पूरी तरह से आराम दिला सकती है। दोस्तों, हमारी सबसे पहली दवा है Lemna Minor. Lemna Minor एक बहुत ही अच्छी दवा है खर्राटों के लिए। जब भी खर्राटे नेज़ल पॉलिप्स की वजह से आते हैं, नेज़ल पॉलिप्स यानी नाक के अंदर जब मस्से बन जाते हैं, ऐसे में सांस लेने में कई बार हमें तकलीफ़ देखने को मिलती है। तो नेज़ल पॉलिप्स की वजह से अगर खर्राटे आते हैं किसी को, तो हमें Lemna Minor ये दवा देनी चाहिए। Lemna Minor के पेशेंट के नाक में बहुत ज़्यादा ऑब्स्ट्रक्शन होता है मस्सों की वजह से, जो सांस नॉर्मली पास होनी चाहिए हमारे नाक में से वो हो नहीं पाती है और इस ऑब्स्ट्रक्शन की वजह से ही खर्राटों की समस्या पेशेंट के अंदर हमें देखने को मिलती है। यदि आपको कोई रोगी इस लक्षण के साथ में मिलता है तो उन्हें हम Lemna Minor 30 ये दवा देते हैं और Lemna Minor 30 हमें सुबह शाम चार चार बूंद पेशेंट की ज़ुबान पे डालना है और कंटिन्यूसली दो से तीन महीने तक के ये दवा देने के बाद में पेशेंट की जो पॉलिप्स की समस्या है वो भी कम हो जाएंगी, यानी जो नाक के मस्से है वो भी पूरी तरह से ठीक हो जाएंगे और जो खर्राटों की समस्या है उसमें भी पेशेंट को आराम हमें देखने को मिलता है। दोस्तों, हमारी दूसरी दवा है Opium. Opium एक बहुत ही अच्छी दवा है। homeopathy में Opium को एक पॉलीक्रेस्ट रेमेडी माना गया है। पॉलीक्रेस्ट यानी ये बहुत सी बीमारियों पे काम करती है, बहुत सी शरीर के हिस्से हैं जहाँ पे ये काम करती है। तो इसका स्पीयर ऑफ एक्शन हमें snoring के ऊपर भी देखने को मिलता है। जब भी पेशेंट बहुत गहरी नींद में सो जाता है, अमूमन अगर लाइट स्लीप होती है तो उसे खर्राटे नहीं आते हैं, लेकिन अगर गहरी नींद में चले जाता है पेशेंट तो गहरी नींद में जाने के बाद पेशेंट को जब खर्राटे शुरू होते हैं, अगर ऐसा कोई रोगी आपको देखने को मिलता है तो उसे हम Opium ये दवा देनी चाहिए। Opium के पेशेंट को हम नींद में से कई बार जगाने की भी कोशिश करते हैं तो भी वो उठता नहीं है जल्दी, तो उसे उठाने में भी बहुत तकलीफ़ हमें देखने को मिलती है। तो ऐसे लोगों को हमें Opium 30 ये दवा चार चार बूंद सुबह शाम ज़ुबान पे डालना है। दवा का दो तीन महीने तक के कंटिन्यूस सेवन करने के बाद में आप देखेंगे कि पेशेंट को काफ़ी हद तक उसकी तकलीफ़ में आराम हमें देखने को मिलता है। दोस्तों, हमारी तीसरी दवा है China officinalis. China officinalis खासकर बच्चों के लिए काफ़ी असरदार साबित होती है। अगर कोई बच्चा है, छोटा बच्चा है, बहुत ज़्यादा थक जाता है, खेल के थक जाता है, बहुत कमज़ोरी का एहसास उसे होता है, ठीक तरह से खाना नहीं खाता है, तो ऐसा अगर बच्चा हमें देखने को मिलता है जो रात को सोते वक्त जिसे kharate की समस्या हो रही हो और माँ बाप चिंतित हो जाते हैं कि अभी तो बहुत यंग है, इस छोटी उम्र में खर्राटों की समस्या कैसे हमारे बच्चे को हो गई है, तो ऐसे बच्चों के लिए खासकर हमें China officinalis ये दवा देनी चाहिए। China officinalis 30 इस पोटेंसी में ही हम यूज़ करते हैं और हमें रोज़ रात को पाँच बूंद सोते वक्त इस दवा को देना है।
कंटिन्यूसली चार पाँच महीने तक के अगर ये दवा देंगे तो धीरे धीरे खर्राटों की जो समस्या है बच्चों में वो पूरी तरह से ठीक होती हुई हमें देखने को मिलती है। दोस्तों, हमारी चौथी दवा जो snoring के लिए बहुत असरकारक साबित होती है वो है Hippozanium. Hippozanium बहुत ही अच्छी दवा है। ये एक नोजोड है, बहुत ही कम लोगों को इस नोजोड के बारे में मालूम है और बहुत ही असरकारक इसके एक्शन हमें देखने को मिलते हैं। तो Hippozanium ये जो दवा है ये ऐसे व्यक्तियों के अंदर काम करती है जिनकी नाक की हड्डी बड़ी है। Hippozanium एक बहुत ही पावरफुल नोजोड है जिसके बारे में बहुत ज़्यादा डॉक्टरों को पता नहीं है और बहुत ज़्यादा डॉक्टर इसे यूज़ नहीं करते, लेकिन snoring के केस में इसके बहुत अच्छे इफेक्ट हमें देखने को मिलते हैं। snoring के अलावा ये कैंसर, सिफिलिस जैसी गंभीर बीमारियों में भी बहुत अच्छे रिजल्ट हमें इस दवा के देखने को मिलते हैं। तो जब भी हमें kharate नाक की हड्डी बड़ी होने की वजह से देखने को मिलते हैं तो पेशेंट की, रोगी की नाक की हड्डी बड़ी हुई होती है, नाक थोड़ा सा लाल सा होता है, थोड़ी बहुत सूजन हमें नाक के ऊपर देखने को मिल सकती है। साथ ही साथ बार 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 सर्दी की समस्या पेशेंट को हो जाती है, बार बार हमें आ, सर्दी आती है ऐसा पेशेंट कहता है। साथ ही साथ छींकें बहुत ज़्यादा पेशेंट को आती है। तो ये सभी लक्षण अगर हमें खर्राटों के साथ में पेशेंट के अंदर देखने को मिल रहे हैं तो Hippozanium आपकी दवा है। Hippozanium हमें यूज़ करना है 200 पोटेंसी में हफ्ते में एक बार, चाहे वो रविवार हो, सोमवार हो, मंगलवार हो, कोई भी एक बार उस दिन Hippozanium 200 पोटेंसी की पाँच बूंद सुबह और पाँच बूंद शाम को पेशेंट की ज़ुबान पर डालना है और कंटिन्यूसली पाँच छः महीने तक के इस दवा का सेवन इसी तरह से हमें करना है। और आप देखेंगे कि धीरे धीरे जो नाक की बढ़ी हुई हड्डी है उसमें भी पेशेंट को आराम होता है, सर्दी और जो छींकों की समस्या है उसमें भी आराम हो जाता है और जो खर्राटों की समस्या है उसमें भी पेशेंट को काफ़ी हद तक आराम महसूस होता चले जाता है। तो दोस्तों ये थी कुछ homeopathic दवाइयाँ जो हम खर्राटों की केस में यूज़ करते हैं, खर्राटों की समस्या पे, जिनके बहुत अच्छे इफेक्ट हमें देखने को मिलते हैं। तो मैंने यहाँ पे जो आपको जानकारी बताई, Aasha karta hu ये जानकारी आप सभी को पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो नीचे जो शेयर का बटन दीजिए उसे दबा दीजिए और आपके WhatsApp पे, Facebook पे सब जगह शेयर कर दीजिए, जिससे जिसे भी ये समस्या है वो इस समस्या से इन homeopathic दवाइयों की मदद से छुटकारा पा सके। दोस्तों यूट्यूब के अलावा मैं Instagram पे भी काफ़ी एक्टिव रहता हूँ, तो अगर आपकी इच्छा हो तो Instagram के पे मेरे नाम को सर्च कीजिएगा, आपको एक पेज मिल जाएगा, उसे फॉलो करना चाहो तो कर सकते हैं। डॉक्टर अंडरस्कोर Drbhattad इस नाम से मैं Instagram पे भी अवेलेबल हूँ। इसी तरह के नॉलेजेबल homeopathic video के साथ अगली बार फिर आप सभी की मुलाकात होंगी। आप सभी के सहयोग के लिए, प्यार के लिए आप सभी का दिल तहे दिल से धन्यवाद। मिलते हैं अगले video में इसी तरह के किसी नॉलेजेबल टॉपिक के साथ। तब तक के लिए स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपने सेहत का ध्यान ज़रूर रखिए। जय हिंद, जय भारत।